Hello everyone, welcome back in my channel Sonam's lifestyle. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे। दोस्तों, अगर आपके शरीर में खून की कमी है, ब्लड में शुगर लेवल ज़्यादा है, आपके शरीर की इम्यूनिटी वीक है, यानी कि शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर है, आप बार बार बीमार पड़ते हैं, आपको कमज़ोरी होती है, हर वक्त थकान सा महसूस होते रहता है, शरीर में प्रोटीन की कमी है, तो आपकी इन सारी समस्याओं का हल लेकर आज की इस वीडियो में मैं आपके पास आई हूँ। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये जो लाल रंग का बीज है ये कोई आम बीज नहीं है, ये आपके लाखों रोगों की दवा है, पर बहुत से लोगों को इसके बारे में पता नहीं होता है। जी हाँ दोस्तों, इसे हम rajma कहते हैं और इसे हम किडनी बीन्स के नाम से भी जाना जाता है। ये किडनी की तरह आकार में दिखता है, इसलिए इसे लोग किडनी बीन्स कहते हैं। भारत समेत दुनिया के ज़्यादातर हिस्सों में rajma बहुत चाव से खाया जाता है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि ज़्यादातर लोग rajma सिर्फ स्वाद के लिए खाते हैं, सेहत के लिए नहीं। rajma खाने की सबसे अच्छी बात यह है कि ये शरीर का पोषण करता है। rajma खाने के फ़ायदे जानकर आपको भी हैरानी होगी। rajma में अच्छी मात्रा में फाइबर होते हैं जो पाचन क्रिया को सही बनाए रखते हैं। साथ ही ये ब्लड शुगर के स्तर को भी नियंत्रित रखने में मददगार होता है। किडनी बीन्स में folic acid, calcium, carbohydrate, fibre, protein जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाकर अंदरूनी रूप से मजबूत बनाता है और शरीर को सुचारू रूप से काम करने में मदद करता है। rajma में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट की वजह से हमारे शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में मदद मिलती है। साथ ही जोड़ों के दर्द और यूरिन रिलेटेड प्रॉब्लम्स में भी इसका सेवन बहुत फ़ायदेमंद है। लेकिन rajma खाते समय आपको एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि इसका सेवन रात में नहीं करना चाहिए, बल्कि दिन में ही करना चाहिए, क्योंकि ये खाने में गरिष्ठ होता है जिससे पेट को पचाने में ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। अगर आप शाकाहारी हैं तो आप अपने शरीर के लिए ज़रूरी प्रोटीन की कमी को सिर्फ rajma खाने से ही पूरा कर सकते हैं, क्योंकि इसमें मीट के बराबर प्रोटीन पाया जाता है। तो अगर आपके शरीर में भी प्रोटीन की कमी है तो आपको रोज़ाना अपने डाइट में rajma को ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए। इसके साथ ही माइग्रेन की समस्या को rajma ठीक कर सकता है। इसमें मौजूद फॉलेट और मैग्नीशियम न केवल दिमागी क्षमता को बढ़ाए रखते हैं, बल्कि माइग्रेन जैसी गंभीर समस्या के समाधान में भी ये बहुत मददगार है। rajma आपके दिमाग और नर्वस सिस्टम के लिए बहुत गुणकारी है। यह आपके दिमाग की क्षमता बढ़ाने के साथ साथ अल्जाइमर जैसी बीमारी को दूर करने में भी मददगार है। rajma शरीर में कोलेस्ट्रॉल कम करने में सहायक है। rajma में मौजूद फाइबर पेट में जाकर जेल जैसा ही हो जाता है।
जो कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। इसके अलावा rajma खाने से हड्डी मजबूत होती है, दिमाग तेज होता है, शरीर को अंदर से यह साफ़ करता है, यानी आपके शरीर में जितने भी विषैले पदार्थ हैं उन सबको बाहर निकालने में मदद करता है। आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, यानी शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, जिससे कि शरीर में संक्रमण का खतरा काफ़ी हद तक कम हो जाता है। इसके साथ ही यह आपके ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है। साथ ही इसे खाने से शरीर में ऑक्सीजन का जो प्रवाह है वह सुचारू रूप से होता है और शरीर को एनर्जी मिलती है, ताकत मिलती है।
तो जैसा कि दोस्तों आपने जान लिया पूरी वीडियो में कि ये जो लाल रंग का बीज है यानी कि ये rajma, ये सिर्फ और सिर्फ स्वाद के लिए ही नहीं, आपके सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप भी इस rajma को अपने डेली डाइट में इंक्लूड करेंगे और अगर आप इसे इंक्लूड करते हैं तो आप स्वस्थ जीवन जिएंगे और बहुत सी परेशानियों से बचे रहेंगे। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आज की इस वीडियो में दी हुई जानकारी आप सभी को अच्छी लगी होगी, आपके लिए यूज़फुल रही होगी, हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अगर पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ शेयर कर दीजिएगा अपने फैमिली, फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों मिलती हूँ ऐसे ही नए वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you, love you all and bye bye.